पिनोकियो बड़ा हो चुका था तो इस वजह से उसने अपने पिताजी से कहा, पिताजी मैं बड़ा हो चुका हूँ और मुझे लगता है कि अब पढ़ाई करने के लिए मुझे स्कूल जाना चाहिए। क्या आप मुझे कुछ पेंसिल और किताब लेकर दे सकते हैं ताकि मैं स्कूल में जाकर पढ़ाई कर सकूं? हाँ, गैपेतो ने पिनोकियो से कहा, मेरे बच्चे मैं अभी यह सब चीजें तुम्हें लाकर देता हूँ। ये कहकर गैपेतो तुरंत बाजार की ओर चला गया। गैपेतो के पास पैसे नहीं थे, इसलिए उसने अपना कोट बेच दिया। उसके बदले उसे कुछ पैसे मिले और उन पैसों को वह जाकर पिनोकियो को दे दिया। उससे पिनोकियो से कहा, तुम्हें जो भी चीजों की जरूरत हो तुम इन पैसों से खरीद लेना। पिनोकियो ने कहा, जी हाँ पिताजी, आप जैसा कह रहे हैं मैं वैसे ही करूंगा, लेकिन आपकी कोट कहाँ है वह मुझे नहीं दिख रही। अरे वह बहुत पुरानी हो गई थी, मुझे उसको पहनने का भी मन नहीं करता, मैं उसे नहीं पहन सकता। तुम चिंता मत करो, जाओ और जाकर के स्कूल में जाकर पढ़ाई करो। पिनोकियो उन पैसों को लेकर स्कूल की ओर जाने लगा। सबसे पहले वह कुछ पेंसिल और किताब खरीदना चाहता था, लेकिन चलते चलते रास्ते में एक जगह पर बहुत सारे लोगों को देखा। वहां बहुत भीड़ था। पिनोकियो लोगों के बीच से होता हुआ आगे गया। उसने देखा कि बहुत ही बड़ा टेंट लगा हुआ था, उसमें लिखा हुआ था सकस। सकस के गेट पर एक जोकर खड़ा था। पिनोकियो उस सकस के अंदर जाने लगा। जैसे ही वह दरवाजे के पास पहुंचा, जोकर ने उसे रोक लिया और उससे कहा, तुम अंदर नहीं जा सकते, अंदर जाने के लिए तुम्हें टिकट लेना होगा। ये सुनकर पिनोकियो ने सोचा कि उसके पास कोई टिकट नहीं है तो वह अंदर कैसे जा सकता है। फिर जोकर ने बताया कि पिनोकियो को कुछ पैसे देने होंगे और उसके बदले में उसे टिकट मिल जाएगा। पिनोकियो के हाथ में कुछ पैसे थे जिसे उसके पिताजी ने दिए थे। बिना सोचे समझे पिनोकियो ने उन पैसों को जोकर को दिया और बदले में टिकट ले लिया। पिनोकियो अब अंदर जा सकता था। वह अंदर गया। अंदर जाकर ने ढेर सारे करतब देखे, जादूगर देखे, बहुत सारे भालू, जानवर, शेर आदि इन सब के करतब भी देखे। पिनोकियो इन सब को देखकर बहुत खुश हुआ। जब पिनोकियो इन सब चीजों के मजे ले रहा था, तभी सकस का मालिक उसे देखने लगा। सकस के मालिक ने देखा कि यह पुतला चल सकता है और बोल सकता है। मालिक ने सोचा कि अगर वह इस पुतले को अपने पास रख लो तो उसे कठपुतली के कार्यक्रम के लिए लोगों को पैसे नहीं देने पड़ेंगे। तो अंत में जैसे ही पिनोकियो सकस से बाहर निकल रहा था तो सकस के मालिक ने उसे पकड़ लिया। मालिक ने उससे कहा, अब तुम मेरे हो और तुम यही रहोगे और मेरे सकस में करतब दिखाओगे। पिनोकियो ने फिर उससे कहा, नहीं, मुझे माफ कर दीजिए, मैं अपने पिताजी के पैसों को यहाँ पर यूं ही बर्बाद कर दिया।
उन्होंने मुझे वह पैसे किताबें खरीदने के लिए दिए थे। अब मुझे कैसे भी कर स्कूल के लिए पैसे जुटाने होंगे। पिनोकियो शर्मिंदा था और वह बार बार उस मालिक से विनती कर रहा था। पिनोकियो की बात सुनकर उस मालिक को दया आ गई और उसने पिनोकियो को पांच सोने के सिक्के दिए जिससे कि वह स्कूल की चीजें खरीद सके। उन सिक्कों को पाकर पिनोकियो ने कहा कि वह अब सीधे वही करेगा जिसके लिए वह बाहर निकला था और इसके अलावा वह कुछ भी नहीं करेगा। पिनोकियो उन सिक्कों को लेकर आगे निकल पड़ा। चलते चलते रास्ते में एक लोमड़ी और एक बिल्ली ने पिनोकियो को देखा। उन्होंने देखा कि पिनोकियो के हाथ में कुछ सोने के सिक्के हैं और लोमड़ी और बिल्ली ने पिनोकियो के सिक्के को लूटने का सोचा। वे दोनों उसे बेवकूफ बनाना चाहते थे और उसके सिक्के को हड़पना चाहते थे। दोनों पिनोकियो के सामने आ गए और कहा, क्या बात है, तुम कहाँ जा रहे हो? मैं स्कूल की किताबें खरीदने के लिए जा रहा हूँ। अरे तुम बर्गर और मिल्क आइसक्रीम क्यों नहीं खरीदते? उन दोनों ने पिनोकियो से कहा। पिनोकियो ने जवाब दिया, नहीं नहीं, मेरे पास इतने ज्यादा पैसे नहीं है। मुझे किताबें खरीदनी है और मैं यह ऐसे ही बर्बाद नहीं कर सकता। अरे तुम नहीं जानते कि इन सिक्कों से तुम बहुत कुछ कर सकते हो। अच्छा ऐसी बात है, पिनोकियो ने कहा। चलो आओ, हम तुम्हें एक ऐसी जगह दिखाएंगे जहां तुम इसे बो सकते हो और इससे ढेर सारे सिक्के बना सकते हो। बिल्ली ने पिनोकियो से कहा। अब पिनोकियो उन दोनों के साथ जा रहा था। दौड़ते दौड़ते तीनों एक जगह पर पहुंचे, लेकिन लोमड़ी चुपके से पीछे से वहां से चली गई। बिल्ली ने पिनोकियो को एक जगह दिखाई और कहा, हाँ तुम इस सिक्कों को यहाँ बो सकते हो जिससे कि तुम्हें और भी बहुत सारे सिक्के मिलेंगे। दोनों ने मिलकर गड्ढा खोदा और उस गड्ढे में सिक्कों को डाल दिया। पिनोकियो ने सिक्कों को मिट्टी से ढक दिया। ऐसा करने के बाद बिल्ली ने पिनोकियो को डराया और धमकाया, ये सिक्के हमारे हैं और तुम इससे बचकर नहीं जा सकते। बिल्ली पिनोकियो को डरा रहा था। तब पिनोकियो धीरे धीरे पीछे खिसक रहा था और अचानक से वह ऐसे गड्ढे में गिर गया जिसका उसे पता नहीं था। अब पिनोकियो गड्ढे के अंदर गिर पड़ा। इसके बाद बिल्ली और लोमड़ी ने सिक्कों को निकाल लिया और वे वहां से चले गए। ऐसा होने के बाद पिनोकियो बहुत ही ज्यादा उदास था और वह उस गड्ढे के अंदर बैठे बैठे रो रहा था। तभी वह परी पिनोकियो के पास आई और परी ने पिनोकियो से पूछा, आखिर तुम वहां क्या कर रहे हो? पिनोकियो सारी बातें परी को बताया। कुछ देर बाद पिनोकियो की नाक अपने आप बड़ी होने लगी। पिनोकियो अपनी लंबी नाक को देखकर अचंभित हो गया।
उसने सोचा कि आखिर ऐसा हो क्या रहा है। परी ने जवाब दिया, तुमने झूठ कहा था, इस वजह से तुम्हारी नाक लंबी हो रही है। जितनी बार भी झूठ बोलोगे तुम्हारी नाक लंबी होगी। ऐसा होने के बाद पिनोकियो ने परी से माफी मांगी। पिनोकियो के माफी मांगने के बाद परी ने उसे गड्ढे से बाहर निकाला और उसे कहा, अपने घर जाओ और अपने पिताजी का ध्यान रखो। पिनोकियो अपने घर की ओर जा रहा था, तब रास्ते में उसे
उसका एक दोस्त मिला, उसका नाम रोमियो था। रोमियो ने पिनोकियो को आवाज लगाई और कहा, तुम कहाँ जा रहे हो पिनोकियो? मेरे साथ आओ, मैं टॉयलेट जा रहा हूँ। सुना है कि वहाँ बहुत सारे खेलने की चीजें हैं, खाने की चीजें हैं, वहाँ हम खूब मजे कर सकते हैं और हमें रोकने के लिए कोई भी वहाँ नहीं होगा। रोमियो की इन सब बातों को सुनकर पिनोकियो रोमियो के साथ टॉयलेट की ओर चला गया। दोनों टॉयलेट में गए और बहुत दिनों तक वहां रहकर खूब मजे किए। उन्होंने ढेर सारे चॉकलेट खाए, सारे खेल खेले। कुछ दिनों के बाद पिनोकियो ने देखा कि उसकी कान एक गधे की तरह बड़ी हो चुकी थी और उसकी पूंछ भी थी। पिनोकियो सोचने लगा कि आखिर उसके साथ ऐसा क्यों हो रहा है। फिर उसने देखा कि उस टॉयलेट का मालिक गधों को बाजार में जाकर बेच दिया करता था। दरअसल वहां हुआ ये करता था कि टॉयलेट का मालिक एक गधा व्यापारी था। वह बच्चों को आकर्षित करने के लिए तरह तरह की चीजें दिया करता और उन्हें गधे में बदल देता। गधे में तब्दील हो जाने के बाद वे उन्हें बाजार में ऊंचे दामों में बेच दिया करता। ये सब बातें पिनोकियो जान चुका था और ऐसे में वह भागते भागते अपने घर की ओर वापस आने लगा। जब वह अपने घर जा रहा था तो उसने सुना कि उसके पिताजी बहुत दिनों से उसकी तलाश कर रहे थे। जब उन्होंने पिनोकियो की कोई खबर नहीं सुनी तो वे समुंदर की ओर उसे खोजने के लिए चल पड़े। उस समुंदर में एक बड़ा सा तूफान आया और वे वहीं उस तूफान में खो गए। पिनोकियो अपने पिता की तलाश में समुद्र की ओर गया और वह तैरते तैरते समुद्र के बीच जा पहुंचा। पिनोकियो लकड़ी का बना हुआ था, इसलिए वह पानी में नहीं डूबा। जब पिनोकियो तैर रहा था तब उसके पीछे एक बड़ी सी व्हेल आई और उसे निगल गई। पिनोकियो व्हेल के पेट में था और वहां बहुत अंधेर था। जब वह व्हेल के पेट में था तब वह रोते हुए बोला, काश मैं अपने पिताजी को छोड़कर कहीं नहीं होता तो मैं आज उनके साथ होता। तभी अचानक से पीछे एक आवाज आई, चिंता मत करो बच्चे, मैं यही हूँ, मैं तुम्हारे साथ हूँ। यह आवाज पिनोकियो की पिताजी की थी। फिर गैपेटो ने माचिस जलाई और अंधेर चल गया। अपने पिता को देखकर पिनोकियो बहुत खुश हुआ और फिर दोनों ने वहां से निकलने का तरकीब सोचा। पिनोकियो और उसके पिता ने व्हेल के पेट की बची हुई लकड़ी पर आग लगाया।
आग की वजह से उस व्हेल के गले में और नाक में धुआं भरने लगा। जैसे ही धुआं उसके पूरे शरीर में भर रहा था, व्हेल जोर जोर से खांसना चालू किया। उसके खांसने की वजह से पिनोकियो और उसके पिताजी तुरंत ही व्हेल के मुंह से बाहर आ गए। इसके बाद दोनों तैरकर समुद्र तट पर आ पहुंचे। दोनों वहां से अपने घर की ओर चले गए और फिर इस तरह से दोनों एक दूसरों के साथ रहा करते और बड़े अच्छे से एक दूसरे का ध्यान रखते थे। तो ये थी पिनोकियो की कहानी हिंदी में। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी तो इसे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें।